ఏ పడా.
नमस्कार दोस्तों, Movies Tadka में आपका स्वागत है।
సీతామహాలక్ష్మికి నువ్వే చేర్చాలి.
बीते तीन चार साल में हिंदी में दर्शकों का एक वर्ग तैयार हो चुका है जो साउथ की फिल्मों में बहुत रुचि लेता है। अगर 2022 की kantara जैसी फिल्में इन दर्शकों को सिनेमाघरों में दी जाए तो वह हिंदी फिल्मों के ऊपर उन्हें वरीयता देंगे और उन्हें देखने जरूर पहुंचेंगे। और हाँ दोस्तों, हमारे अपने YouTube channel को Like और subscribe करना ना भूलें। चलिए बताते हैं 2022 की कौन सी है यह फिल्में। सात, the ghost. इस फिल्म की कहानी एक्शन थ्रिलर ड्रामा पर आधारित है। अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में अगर बात की जाए तो इस फिल्म की कहानी की शुरुआत एक फाइट सीन से शुरू होती है और इसकी कहानी एक पूर्व इंटरपोल अधिकारी से शुरू होती है जो अपनी बहन और भतीजी की रक्षा करने के लिए एक मिशन पर जाता है और अंत तक इस फिल्म की कहानी इसी मिशन के इर्द गिर्द घूमती रहती है। छह, रामा राव ऑन ड्यूटी। रामा राव एक ईमानदार पुलिस अफसर है जो गरीबों की सेवा निस्वार्थ भाव के साथ करते हैं और उनकी हर एक परेशानी को अपनी परेशानी समझकर हल करते हैं। वो एक क्राइम इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है जो किसी भी केस को अपने हाथ में लेते ही केस की जड़ तक चले जाते हैं। इसी बीच उनके हाथ एक किडनैपिंग का केस मिलता है जो आगे चलकर बहुत बड़ा सिरदर्द बनता है। इस केस में बड़ी-बड़ी हस्तियां शामिल हैं जो केस को दबाने की कोशिश करते हैं, लेकिन रामाराव अपनी सूझबूझ से केस से जुड़ी सारी परतें खोलकर रख देते हैं। पूरी कहानी जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। पाँच, तिरुचिट्रम्बलम। तिरुचिट्रम्बलम धनुष एक फूड डिलीवरी बॉय है जो एक बोरिंग और रूटीन लाइफ जी रहा है। उसने एक दुर्घटना में अपनी मां और बहन को खो दिया है, जबकि उसके पिता प्रकाश राज किसी तरह बच जाते हैं। उनके दादा भारती राजा उनकी देखभाल करते हैं और तीनों लड़ते रहते हैं, जिस कारण घर में शांति नहीं है। थिरु की दोस्त शोभना नित्या मेनन की उसके पास एकमात्र सांत्वना है। दोनों के बीच अच्छी बॉन्डिंग है, हमेशा एक दूसरे की मदद करते हैं। थिरु को अनुषा राशि खन्ना से प्यार हो जाता है जो उसकी बचपन की क्रश है, लेकिन उसने उसके प्रस्ताव को ठुकरा दिया है। अचानक थिरु के पिता को दिल का दौरा पड़ता है, जिस कारण उन्हें लकवा मार जाता है। जबकि थिरु अपने जीवन की त्रासदियों से निपटने के लिए संघर्ष कर रहा है, उसके साथ अच्छी चीजें होने लगती हैं, जिससे उसके जीवन में रोशनी आती है। लेकिन आगे जानने के लिए आपको फिल्म देखना होगा। चार, विक्रांत रोना। कहानी एक छोटे से रहस्यमयी गांव के इर्द गिर्द सेट की गई है। ये गांव बहुत ही अजीब है जहां रहने वाले लोग एक भयानक कहानी को छुपाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कहते हैं न कि कहानी को छुपाया जा सकता है, लेकिन उस डर को नहीं जो उस कहानी से पैदा हुआ है। गांव में एक के बाद एक लोग गायब हो रहे हैं, एक ऐसी जगह जहां जाने से सब डरते हैं। फिर एक आदमी आता है जो डर से अनजान होता है।
डर उसके लिए सिर्फ मजाक करने का खिलौना है और वो आदमी कोई और नहीं विक्रांत रोना है। विक्रांत गांव की उन डरावनी पहेलियों को सुझाने की कोशिश करता है जिसके बारे में लोग बात तक करना नहीं चाहते। विक्रांत के गांव में आने के बाद कहानी एक खौफनाक रूप ले लेती है। अब गांव में कौन सी जगह जहां जाने से लोग डरते हैं और एक के बाद एक लोगों के गायब होने के पीछे किसका हाथ है, इन सवालों के जवाब आपको फिल्म में ढूंढने होंगे। तीन सीतारामम। सीतारामम एक बहुत ही इमोशनल लव स्टोरी है जिसका हीरो राम और हीरोइन सीता है। राम एक लड़का है जो आर्मी में लेफ्टिनेंट होता है। राम की लाइफ अच्छी खासी मजे से कट रही होती है। इसी बीच राम को सीता नाम की एक अनजान लड़की का खत मिलता है और राम को सीता से प्यार हो जाता है। एक अच्छा कनेक्शन बनने के बाद राम की पोस्टिंग कश्मीर की घाटियों में हो जाती है। आगे राम सीता को एक और प्यार भरा खत लिखता है जो सीता तक नहीं पहुंच पाता और उनका कनेक्शन पूरी तरह टूट जाता है। लगभग दो साल बाद आफरीन नाम की लड़की आती है जो उस खत को सीता तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाती है। अब ये खत सीता तक कैसे पहुंचेगा और खत पढ़ने के बाद सीता का क्या हाल होता है, ये आपको फिल्म में देखना होगा। दो पोन्नियिन सेल्वन। फिल्म पोन्नियिन सेल्वन की कहानी के केंद्र में आपसे करीब एक हजार साल पहले चोल साम्राज्य के आकाश में दिखे एक धूमकेतु के कारण हुई पंडितों की अनहोनी की भविष्यवाणी है। चोल सम्राट सुंदर चोल प्रकाश राज अस्वस्थ है। उनका बड़ा बेटा आदित्य करिकलन चियान विक्रम राष्ट्रकूटों से मुकाबला कर रहा है, जबकि छोटा बेटा अरुलमोरीवर्मन जयम रवि सिंहल द्वीप श्रीलंका पर युद्ध लड़ रहा है। आदित्य की पुरानी प्रेमिका नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन अब चोल सेनापति पर्वतेश्वर की पत्नी बनकर साम्राज्य की जड़ें हिलाने में लगी है। वहीं राजा की बेटी राजकुमारी कुंदवई त्रिशा कृष्णन पिता के साथ राज्य के षड्यंत्रों से निपटने में जुटी है, जबकि आदित्य का मित्र वंध्यवन काटी भी चोल साम्राज्य को बचाने में लगा है। इस सब में कौन कामयाब होगा, यह जानने के लिए आपको सिनेमाघर जाना होगा। एक kantara kantara कहानी 1870 से शुरू होती है। एक राजा, एक गांव और एक ग्राम देवता की इस कहानी को इतने स्पष्ट ढंग से हिंदी में समझाया गया कि आप कहीं उलझते नहीं, बल्कि शुरुआती दृश्यों के साथ ही इससे जुड़ जाते हैं। kantara जैसी फिल्म की हिंदी दर्शकों में प्रतीक्षा बताती है कि बॉलीवुड के मेकर्स को गांवों कस्बों में प्रचलित कहानियों और वहां मिलने वाले किरदारों को देखकर उनकी संवेदना को समझने पकड़ने की जरूरत है। ये फिल्म आईएमडीबी पर सबसे अधिक रेटिंग 9.5 पाने वाली भारतीय मूवी बताई जा रही है। उम्मीद है कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। साथ ही साउथ इंडस्ट्री और बॉलीवुड से जुड़ी अन्य रोचक बातों के लिए हमारे अपने YouTube channel को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय रहे।